अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। और वीडियो शुरू करने से पहले ऑफ कोर्स मेरे चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। और आज मैं बना रही हूँ बहुत ही मज़ेदार सी Aloo ki Katlian। और ये बहुत ही इजी और क्विक बन जाती हैं, हमारे यहाँ तो बहुत ही फ़ेमस हैं, बहुत शौक़ से खाई जाती हैं। और उसमें एक एक अलग तरह का बघार लगता है, जिसमें है तीन से चार जवे लहसुन के। और ये जैसे ही हल्के से ब्राउन होते हैं तो इसमें हम शामिल करेंगे ज़ीरा, मेथी दाना, कलौंजी और राई। ये सब डाल के हमने प्याली में मिक्स कर दिया है। और ये सब डाल के हम दो मिनट के लिए इसे हम फ्राई करेंगे। मिनट के लिए इसको अब हम अच्छा सा फ्राई करेंगे। और फ्राई करने के बाद चार से पाँच बड़े टमाटर हैं, उसकी हमने प्यूरी बना ली है, वो हम शामिल करेंगे। आप लोग चाहें तो ऐसे भी रफली चॉप करके डाल सकते हैं, पर प्यूरी से ग्रेवी अच्छी बनती है। और आप लोगों ने देखा होगा मैं प्यूरी ज़्यादा इस्तेमाल करती हूँ इसी वजह से। और बस हम इन टमाटरों को अच्छी तरह से इतनी देर पकाएंगे कि ये हल्के से जो है ऑयल छोड़ दें साइडों से, पूरा डन नहीं करेंगे। और बस जैसे ही ये जो है छोड़ेंगे फिर हम इसमें आलू शामिल करेंगे। उससे पहले इसमें हम एक टीस्पून नमक, हाफ़ टी स्पून कुटी हुई लाल मिर्चें और हाफ़ ही टी स्पून इसमें हम हल्दी शामिल करेंगे। और इसको इतना पकाएंगे कि ये साइडों से जो है ऑयल छोड़ दे। और जैसे ही ये अपना जो है ऑयल सेपरेट करेगा फिर हम इसके अंदर चार से पाँच हमने बड़े साइज़ के आलू लिए हुए हैं। आजकल आलू वैसे ही इतने अच्छे और सस्ते आए हुए हैं कि आप टमाटर और आलू की बेहतरीन सी ये तरकारी बनाएं, इंशाअल्लाह आप लोगों को पसंद आएगी। ये हमने आलू शामिल कर दिए हैं और बस इसको हम हाई फ्लेम पे एक से दो मिनट बगैर कवर किए पकाएंगे। और उसके बाद इसमें पानी की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आप लोग देख सकते हैं टमाटर का ही इतना पानी हो गया है कि इसी में ही ये तैयार हो जाएगी इंशाअल्लाह। बस इसमें जैसे ही अच्छा सा बॉयल आता है उसको हम कवर करके रख देंगे पंद्रह से बीस मिनट के लिए। नए आलू हैं तो ये वैसे ही जल्दी टेंडर हो जाते हैं और हमें इसको बिल्कुल घोटना नहीं है। और बस ये हमारे मज़ीद जो है अब नहीं पकेंगे, अब इसमें ये तैयार हो चुके हैं। मुझे हरा धनिया मिला नहीं इसलिए मैं डाल नहीं पाई हूँ। तो बस आप लोग हरी मिर्चें और हरा धनिया से गार्निश करें और घर में ज़रूर ट्राई कीजिए। देखिए बेहतरीन सी Aloo ki Katlian तैयार हैं। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए आप लोगों को कैसी लग रही हैं मेरी वीडियोस। और मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए शेयर कीजिए। दोबारा मिलूँगी। अल्लाह हाफिज़।